नमस्कार दोस्तों, सबसे पहले मैं आपका आज के इस वीडियो पे बहुत बहुत स्वागत करना चाहूँगी। दोस्तों आज हम क्या पढ़ने वाले हैं वो मैं आपको सबसे पहले बता दूं एक बार। आज हम लोग पढ़ेंगे कि हमारे शरीर में उत्सर्जन तंत्र का क्या महत्व है। यानी कि कल मैंने आपको बताया था, यानी इसके प्रीवियस जस्ट प्रीवियस वीडियो में मैंने आपको बताया था कि आपके शरीर में किडनी कैसे काम करती है और एक रक्त को फिल्टर होने के लिए, एक रक्त को छनने के लिए किन किन चीज़ों की आवश्यकता होती है, उसका भी रिवीजन हम कर लेंगे दोस्तों। पर उससे पहले हम उसके बारे में थोड़ा सा उसकी महत्वपूर्ण जो है महत्वपूर्णता जो हमारे शरीर में है उसके बारे में समझ लेते हैं। यदि दोस्तों आपके शरीर में आपका उत्सर्जन तंत्र अच्छे से चलता रहेगा तो एक सबसे खास जो आपके बॉडी में एक चीज़ मेंटेन रहेगी वो है पीएच वैल्यू। पीएच वैल्यू का मेंटेन होने से क्या संबंध है आपको पता होगा दोस्तों। आपके रक्त का जो नेचर होता है वो बेसिक होता है और उसका बेसिसिटी अगर बरकरार रहेगा, यानी कि उसकी जो क्षारकता है वो यदि बरकरार रहती है तो पीएच वैल्यू जो है वो भी बरकरार रहेगा, यानी कि आपके ब्लड में जो भी कोशिकाएं हैं वो सही से वर्क कर पाएंगी। तो इसके लिए ये तभी हो सकता है, पॉसिबल है, जब आप उसमें से सारे उत्सर्जी पदार्थ को बाहर निकाल लेते हैं, तभी पीएच वैल्यू बना रहेगा। अगर आ, बहुत सारे उत्सर्जी पदार्थ उसमें जमा होते रहते हैं तो पीएच वैल्यू में चेंज आ सकता है, परिवर्तन आ सकता है, जो कि शरीर के लिए बहुत ज़्यादा हानिकारक हो सकता है। उसके बाद दोस्तों कोशिकाओं के अंदर में किसी भी चीज़ का अंदर आना यानी कि एंट्री करना, एग्जिट होना यानी कि बाहर जाना, वो आपका कोशिकाओं में ऑस्मोटिक प्रेशर यानी कि ऑस्मोसिस यानी कि परासरण की वजह से होता है। और यदि कोशिकाओं में ये सारी चीज़ें जो है, मतलब उसका सारा जो भी वेस्ट है वो बराबर टाइम पे निकल रहा है तो परासरणी दाब भी बना रहेगा। तो उत्सर्जन की वजह से दो चीज़ें ये मेजर हो पाती हैं, ऑस्मोटिक बैलेंस बना रहता है और पीएच वैल्यू भी मेंटेन रहती है। दूसरी बात क्या होता है दोस्तों, अगर आपके शरीर में उत्सर्ज उत्सर्जी तंत्र एक्सक्रीटरी सिस्टम आपका सही से चलता रहेगा तो आपके शरीर से सारा वेस्ट बाहर निकलेगा। आपके शरीर के समस्थातिकता को मेंटेन रखता है। समस्थातिकता से क्या मतलब होता है? समस्थातिकता से मतलब होता है कि आपके शरीर का जो भी सेल्स का एक्टिविटी है वो मेंटेन रहे, यानी कि कोशिकाओं के अंदर में किसी भी चीज़ का बनना और टूटना बराबर बरकरार रहे। कोशिकाओं के अंदर में आयंस, मिनरल्स, जिन चीज़ों की ज़रूरत है वो भी अच्छे से पाई जाए, तो इसके लिए समस्थातिकता हमेशा बरकरार रहती है। उसके बाद दोस्तों बात करते हैं आपके शरीर में कितने प्रकार के वेस्ट प्रोडक्ट मौजूद होते हैं, यानी कि वर्ज्य पदार्थ कितने प्रकार के मौजूद रहते हैं। तो दोस्तों यहाँ पे देख सकते हैं आप, वर्ज्य पदार्थ दो प्रकार के मौजूद होते हैं, एक को कहते हैं कार्बनिक, एक को कहते हैं नाइट्रोजनस। दो आपके शरीर में वेस्ट आपके खून में जो है वो रहता है। तो आपके खून में से इनको अलग करने के लिए क्या चीज़ हम मेजर दो कौन सी चीज़ें हम अलग करेंगे। पहली बात तो आपके ब्लड में कभी भी, आपके रक्त में कभी भी ज़्यादा कार्बन डाइऑक्साइड नहीं होना चाहिए, वो आपके शरीर से बराबर निकलना चाहिए। वो कैसे निकलेगा? आपके फेफड़ों के द्वारा। आपके फेफड़ों में वायु कोष्ठ है, वो उसको बाहर निकालने का काम करता है। तो बेसिकली आपके फेफड़े भी एक प्रकार के उत्सर्जी अंग कहलाते हैं, एक्सक्रीटरी ऑर्गन कहलाते हैं, क्योंकि वो ऑक्सीजन को मिक्स करते हैं और कार्बन डाइऑक्साइड को बाहर निकाल देते हैं। फेफड़े का कौन सा भाग इस काम में मदद करता है? तो दोस्तों आप याद रखेंगे इसमें एक पार्ट पाया जाता है जिसे हम एल्वियोली के नाम से जानते हैं, हम वायु कोष्ठ के नाम से जानते हैं, वही इस काम में मदद करता है। दूसरा बात करते हैं दोस्तों कि आपके रक्त में नाइट्रोजनी वेस्ट क्या मौजूद है। तो अमोनिया के फॉर्म में, यानी यूरिया जिसको आप कह रहे हैं, उसका छोटा घटक अमोनिया ही है। अमोनिया आपके शरीर से निकलना ज़रूरी होता है और वो आपकी किडनी निकालती है। कैसे निकालती है ये जानने के लिए आपको प्रीवियस वीडियो देखना पड़ेगा। उसके अलावा दोस्तों इसमें कुछ और फैक्ट आपको यहाँ पे ध्यान रखने हैं। वृक्क यानी कि किडनी जो होती है उसका लंबाई कितना होता है? चार से पाँच छः, चार से पाँच इंच तक का लंबा होता है, दो इंच चौड़ा होता है और ग्यारह बाई दो इंच मोटा भी होता है और भार उसका होता है 140 ग्राम। और बाकी कल मैंने आपको बताया था कि मुट्ठी के आकार का ही वो मौजूद होता है। किस तरीके से दोस्तों जाते हैं आपके किडनी में ब्लड फिल्टर होने के लिए, तो कल मैंने आपको एक भाग दिखाया था जहाँ से कि अशुद्ध रक्त आता है। अशुद्ध रक्त जिस भाग से आएगा दोस्तों उसे हम लोग रीनल आर्टरी कहते हैं, ठीक है। रीनल आर्टरी किडनी में पाया जाने वाला एक भाग है जहाँ से अशुद्ध रक्त जो है वो आपका आ, एंट्री करता है। आर्ट्रियोल से होते हुए अंदर आ जाएगा और वहाँ पे भी आर्ट्रियोल में भी दो पार्ट एफ्रोंट, एफरेंट आर्ट्रियोल पाया जाता है। उसके बाद तब वो ग्लोमेरुलस में जाता है। इसका इमेज देखने के लिए आप कल की वीडियो देखिएगा तो आपको ये सीरीज़ पूरी समझ में आ जाएगी। अगर ये टर्म्स याद करने में बहुत प्रॉब्लम हो रही है तो इसके लिए आपको आपके पास एक वो वीडियो अगर आप देख लेंगे तो आपके दिमाग में वैसे भी चीज़ें समझ में आ जाएंगी। पर हाँ, उस वीडियो में किस चीज़ की बात हुई है? उस वीडियो में बात हुई है कि नेफ्रॉन जो है वो किस प्रकार से वर्क करता है। नेफ्रॉन क्या है, सबसे पहले अगर आपने पिछली वीडियो नहीं देखी है तो आपको ये भी पता होना चाहिए। नेफ्रॉन किडनी की सबसे छोटी इकाई होती है जो पूरा रक्त छानने का काम करती है। तो नेफ्रॉन दोस्तों दो स्टेप में अपना पूरा काम संपन्न करता है। पहला काम वो करता है फिल्ट्रेशन या फिर निस्पंदन जिसे हम कहते हैं। दूसरा होता है पुनरावशोषण यानी कि रीअब्जॉर्प्शन। दो पार्ट में नेफ्रॉन अपना काम संपन्न करता है। अब उसके बाद दोस्तों ये रीअब्जॉर्प्शन हम फिल्ट्रेशन किसे कह रहे हैं? फिल्ट्रेशन का मतलब होता है एक नॉर्मल फिल्टर जब हो जाए, जो कि आपका ग्लोमेरुलस वाले भाग में हो जाता है। रीअब्जॉर्प्शन यानी पुनरावशोषण का मतलब हो गया कि एक बार अवशोषण एब्जॉर्प्शन, जो भी वेस्ट मटेरियल था, जो भी आपका वर्ज्य पदार्थ था, उसका एक बार एब्जॉर्प्शन हो चुका है परंतु दोबारा हो तो उसे हम पुनरावशोषण कहते हैं। दोस्तों अब एक बहुत इंपॉर्टेंट फैक्ट आप जानेंगे यहाँ पे कि आपके यूरिन का नॉर्मल घटक क्या होता है, नॉर्मल कंपोनेंट आपके यूरिन में क्या होते हैं। तो जल भी पाया जाएगा दोस्तों, यूरिया भी पाया जाएगा, प्रोटीन और शुगर भी होते हैं, यूरिक एसिड भी होता है, क्रेटिनिन नाम का भी एक कंपाउंड होता है, बाकी आपके सोडियम, कैल्शियम, पोटेशियम, मैग्नीशियम और ये सब चीज़ें जो है वो आपकी मौजूद होती हैं। यहाँ पे आपका सल्फेट भी पाया जाता है, फॉस्फेट भी पाया जाता है, अमोनिया होता है, क्रिएटिन रहता है, हिप्यूरिक एसिड नाम का एक आपका कंपाउंड रहता है, आयोडीन भी मौजूद रहता है।
अब दोस्तों ये सारी चीज़ें आपके मूत्र में बहुत थोड़ी थोड़ी मात्रा में बाहर रिलीज हो जाती हैं। अब बोला गया है कि आपके मूत्र निर्माण में कौन कौन सा हार्मोन मदद करता है। तो दोस्तों एक हार्मोन होता है जिसका नाम है वैसोप्रेसिन। इसे हम लोग एंटी डायूरेटिक हार्मोन के नाम से भी जानते हैं। अब एंटी डायूरेटिक का क्या मतलब हो गया, यानी कि उसमें से ज़्यादा से ज़्यादा वाटर का अब्जॉर्प्शन बढ़ा देना है। एंटी डायूरेटिक हार्मोन का काम ही यही होता है कि ये ज़्यादा से ज़्यादा वाटर को आपके यूरिन में से एब्जॉर्ब कर लें, ताकि यूरिन में वेस्ट चीज़ ज़्यादा रहे, पानी आपके शरीर से ज़्यादा ना निकले। अगर आपके शरीर से पानी ज़्यादा निकल जाएगा तो आपको ज़्यादा प्रॉब्लम होगी, यानी कि आप डिहाइड्रेशन की प्रॉब्लम हो सकती है या बाकी दूसरी प्रॉब्लम सेल से रिलेटेड हो सकती है। तो वैसोप्रेसिन नाम का हार्मोन ये करता क्या है, ये आपके नेफ्रॉन का एक भाग होता है जिसे हम डिस्टल कॉन्वोल्यूटेड ट्यूब्यूल के नाम से जानते हैं, और एक भाग होता है जिसे हम संग्राहक नलिका या फिर कलेक्टिंग डक्ट के नाम से जानते हैं। तो वैसोप्रेसिन उसमें मदद करता है कि इन दोनों भाग में आपका ज़्यादा से ज़्यादा पानी का अवशोषण हो जाए, ठीक है। उसके अलावा दोस्तों मूत्र की मात्रा को कम कर देते हैं और उसको और सांद्र बना देते हैं। सांद्र से क्या मतलब होता है? सांद्र से मतलब होता है कि वो कंसंट्रेट रहे, यानी कि जो चीज़ वाकई में बाहर जानी चाहिए वही जाए, ये नहीं है कि सब कुछ बॉडी से निकल जा रहा है तो वो फिर आपका यूरिन बहुत पतला हो जाएगा। तो इसके लिए ये आपका वैसोप्रेसिन मदद करता है। दो और हार्मोन होते हैं दोस्तों जो आपके किडनी के भाग से ही रिलीज होते हैं, उनका नाम है मिनरलोकॉर्टिकॉइड और ग्लूकोकॉर्टिकॉइड, ठीक है। मिनरलोकॉर्टिकॉइड से क्या मतलब है दोस्तों, अगर आपको बायो में एक बहुत महत्वपूर्ण चीज़ है कि आपको पकड़ना होता है थोड़ा सा, मिनरलो में मिनरल शब्द दिख रहा है, ग्लूको में आपको ग्लूको ग्लूकोकॉर्टिकॉइड में आपको ग्लूको वर्ड दिख रहा है, तो इसका क्या मतलब है? ये दोनों दोस्तों आपके शरीर, आपके जो किडनी में नेफ्रॉन वाला भाग है जो रक्त को फिल्टर कर रहा है, उसमें ज़्यादा से ज़्यादा खनिज का अवशोषण हो जाए, ग्लूकोज का अवशोषण हो जाए, उसमें ये ध्यान रखते हैं। तो ये और क्या करते हैं, सोडियम के लेवल को आपके शरीर में मेंटेन रखते हैं, पानी के लेवल को मेंटेन रखते हैं। इनकी यदि कमी हो जाती है तो एडिसन नाम का रोग हो जाता है। यदि इसमें इन दोनों में से किसी भी हार्मोन की कमी हुई तो व्यक्ति को एडिसन नाम का रोग हो जाता है। उसके बाद दोस्तों यहाँ पे और कुछ इंपॉर्टेंट फैक्ट हम बताते हैं। फिल्ट्रेशन यानी कि निस्यंदन की यदि हम बात करें तो ये आपका ग्लोमेरुलस वाले भाग में होता है। ग्लोमेरुलस कौन सा भाग है? अगेन मैं फिर से कहूंगी कि आप एक बार प्रीवियस वीडियो जरूर देखिए। ग्लोमेरुलस किडनी का वह भाग है जो गुच्छेनुमा संरचना का होता है, उसमें सबसे पहले रक्त पहुंचता है, वहीं से छनना शुरू होता है। इसमें सबसे बड़ा आपको क्या बात याद रखनी है, एक लीटर प्रति मिनट में ग्लोमेरुलस जो है, ग्लोमेरुलस में एक लीटर प्रति मिनट जाता है ग्लोमेरुलस के अंदर में जो आपका रक्त होता है, और उसमें 500 ml plasma भी साथ में जाता है। तो 500 ml plasma और एक लीटर प्रति मिनट ये आपका ग्लोमेरुलस के अंदर में जाते हैं। दूसरी बात दोस्तों, 500 ml का 10% यानी कि 100 ml भाग ही छन पाता है। 500 ml का 10% उसमें से छन पाता है।
ये भी है यहाँ पे। अब देखिए, अब इसमें दूसरी तीसरी इंपॉर्टेंट बात क्या है, जब हमारे शरीर में अल्ट्रा फिल्ट्रेशन, अल्ट्रा फिल्ट्रेशन का क्या मतलब हुआ, किडनी अल्ट्रा वर्ड आप किसके लिए यूज करते हैं, जो चीज़ आपकी बहुत बहुत सारे स्टेप्स के बाद हो रही है तो उसको अल्ट्रा फिल्ट्रेशन कहते हैं। तो अल्ट्रा मतलब काफ़ी योजना के साथ फिल्ट्रेशन हुआ है, तो किडनी अल्ट्रा फिल्ट्रेशन प्रोसेस करती है, ठीक है। अब परानिस्यंदन जिसे हम कहते हैं, उसमें अल्ट्रा फिल्ट्रेशन जब हो जाता है ना तो वाटर जितना भी रहता है वो भी एब्जॉर्ब, ग्लूकोज भी आपका एब्जॉर्ब, सॉल्ट भी एब्जॉर्ब, और ये सब कुछ क्या कर लिया जाता है, फिल्टर कर लिया जाता है, इसको छान के अलग कर लिया जाता है। तो बेसिकली रीएब्जॉर्प्शन की यदि हम बात करें दोस्तों, पुनरावशोषण की बात करें तो उसका क्या एक सीरीज होगा, तो वो यही सीरीज है। पहले रक्त जाएगा ग्लोमेरुलस में, उसके बाद बोमन कैप्सूल में, फिर प्रॉक्सिमल ट्यूब्यूल में, फिर लूप ऑफ हेनले में, फिर डिस्टल कॉन्वोल्यूटेड ट्यूब्यूल में, फिर कलेक्टिंग डक्ट में, ठीक है, यानी कि संग्राहक नलिका में। इसका अगर आपको फोटो देखना है तो आप कल वाली क्लास को फिर से देखिए, मेरा यही बार बार कहना होगा आपसे। बात करते हैं एल्डोस्टेरोन की, ये भी एक ऐसा हार्मोन है जो क्या करेगा, आपके मूत्र में सोडियम, पोटेशियम, इन सब के लेवल को मेंटेन करने का काम करता है। अब दोस्तों मूत्र अ, उत्स, मतलब यानी कि उत्सर्जी तंत्र से संबंधित आपको कौन-कौन से रोग हो सकते हैं। एक रोग होता है जिसे हम नेफ्राइटिस के नाम से जानते हैं। इसमें व्यक्ति जब जाता है अ, जो है अगर अपना यूरिन रिलीज करने तो उससे बहुत पेन होता है। उसके बाद मूत्र में रक्त भी आ जाता है, नेफ्राइटिस। ये कैसे होता है? नेफ्राइटिस इस प्रकार से होता है दोस्तों कि एक बैक्टीरिया का इन्फेक्शन हो जाता है। तो बैक्टीरिया का इन्फेक्शन अगर आपके यूरिनरी ट्रैक में यानी कि आपके मूत्रजनन तंत्र में कहीं भी हो गया तो आपको नेफ्राइटिस वाली बीमारी होने की संभावनाएं होती हैं। इसके लिए जो दवा दी जाती है उसका नाम है पेनिसिलिन। एक रोग होता है जिसे हम यूरीमिया के नाम से जानते हैं, इसमें यूरिया आपके शरीर में इकट्ठा होने लगता है। और एक रोग होता है जिसे हम गुर्दे की पथरी यानी कि रीनल स्टोन के नाम से जानते हैं। किसकी वजह से होता है तो याद रखेंगे कैल्शियम ऑक्सलेट की वजह से यह हो जाता है। ऐसे रोगियों को कैल्शियम खाना बिल्कुल भी मना कर दिया जाता है। एक शब्द, एक क्वेश्चन आपका हमेशा आता है दोस्तों कि यह जब हम लोग किसी की किडनी फेल हो जाती है तब जब हम आ, रक्त को फिल्टर करवाते हैं तो उस प्रोसेस को क्या कहते हैं? उस प्रोसेस को हम नाम देते हैं दोस्तों हीमोडायलिसिस का। हीमोडायलिसिस कहते हैं जिनके किडनी खराब रहती है वो मशीन के सहायता से अपना रक्त फिल्टर करवाते हैं, हीमोडायलिसिस कहलाता है, ठीक है। एक और रोग है जिसे हम सिस्टिस नाम से जानते हैं, इसमें भी वही जो मैंने अभी आपको बताया। इसमें क्या होता है आपका, इसमें सेम आपका सिम्टम है, यानी कि बार बार यूरिन आना और दर्द होना। इसके लिए जो बैक्टीरिया रिस्पॉन्सिबल होता है उसका नाम है बी कोलाई। बी कोलाई की वजह से इसमें जो है आपको पेन मतलब ऐसा दर्द होता है। किडनी फेल्योर के कुछ भी रीज़न हो सकते हैं, किडनी लोगों की फेल हो जाती है उसका कोई भी कारण हो सकता है। कोई भी एक भाग किडनी का सही से वर्क नहीं करेगा तो जाहिर सी बात है वो किडनी फेल्योर होना पॉसिबल है।
अब कुछ इंपॉर्टेंट प्रश्न जो आपको पूछे जाते हैं दोस्तों, कौन सा विटामिन मूत्र के साथ उत्सर्जित होता है? Vitamin C. शरीर में जल और आयन के साथ संतुलन बनाए रखने की प्रक्रिया को क्या कहते हैं? ऑस्मो रेगुलेशन यूरिया का सामान्य स्तर कितना होता है? 20 से 40 एम एम चालीस एम जी। जब यूरिया की मात्रा बढ़ जाती हो आपके ब्लैडर में तो वो रोग यूरीमिया कहलाता है। मूत्र में जो पिगमेंट होता है, जो वर्णक होता है, उसे हम यूरोक्रोम के नाम से जानते हैं। उत्सर्जन की इकाई नेफ्रॉन होती है। हेनले लूप आपका पाया जाता है किडनी में। पक्षियों में पक्षी क्या रिलीज करते हैं? जैसे हम लोग के पास तो हम यूरिया रिलीज करते हैं, वो लोग यूरिक एसिड रिलीज करते हैं, ठीक है। उसके बाद प्रश्न आता है दोस्तों, रुधिर के रासायनिक गठन का वास्तविक नियंत्रण केंद्र, यानी कि आपके ब्लड में अगर कोई चीज़ है तो उस वो होनी चाहिए या नहीं होनी चाहिए, कौन डिसाइड करेगा? नेफ्रॉन डिसाइड करता है, क्योंकि इसी को फिल्टर भी करना है। मानव को हम किस प्रकार का उत्सर्जन उसके अंदर में हम पा सकते हैं? तो यूरिकोटेलिक नाम का उत्सर्जन पाते हैं। उसके अलावा किडनी के ऊपर पाए जाने वाली झिल्ली को हम पेरिटोनियम की झिल्ली कहते हैं। दोस्तों इसको नोट कर लीजिएगा। लिवर सेल में आपके लिवर की कोशिकाओं में ऑक्सीडेटिव डीएमिनेशन होता है, उसे क्या कहते हैं? ऑक्सीडेशन डीएमिनेशन की प्रक्रिया कहाँ संपन्न होती है? तो लीवर में जो माइटोकॉन्ड्रिया होता है वहाँ पे डीएमिनेशन का क्या मतलब हुआ? अमीनो अम्ल का टूटना, वो माइटोकॉन्ड्रिया में होता है। बाद में क्वेश्चन में पूछा गया है कि जब भी यूरिन का निर्माण होता है तो अल्ट्राफिल्ट्रेशन कहाँ से स्टार्ट हो जाता है? तो बोमन कैप्सूल से ही वो पार्ट स्टार्ट हो जाता है। पुनः अवशोषण यानी रीएब्जॉर्प्शन के लिए आपका कौन सा ऐसा पार्ट है नेफ्रॉन का जो भाग लेता है? तो रीएब्जॉर्प्शन के लिए आप जानते हैं कॉर्टेक्स वाला भाग पार्ट लेता है। मकड़ी अपने उत्सर्जन के तौर पे क्या निकालती है? ग्वानिन नाम का एक अमीनो अम्ल निकालती है। तो दोस्तों चलिए मिलते हैं हम अपने नेक्स्ट वीडियो में, जो कि मैं आशा करती हूँ कि आप ज़रूर आएंगे और ज़रूर देखेंगे। जो भी चीज़ें मैंने आपको आज के इस वीडियो में बताई हैं इसको बहुत ही यूज़फुल समझिए और इसको अपने कॉपी में कहीं ना कहीं ज़रूर नोट कर लीजिए। ये आपके एग्जाम के पॉइंट ऑफ व्यू से बहुत ज़्यादा ही इंपॉर्टेंट है। तो इसीलिए मेरे रिटन नोट्स हैं, आप इसको देख सकते हैं, इसका स्क्रीनशॉट ले सकते हैं ताकि आपको चीज़ें याद करने में आसानी हो और बिल्कुल ही शॉर्ट में है। तो अगर वीडियो पसंद आई होगी होगी तो प्लीज़ लाइक, शेयर और सब्सक्राइब जरूर करेंगे। अपने दोस्तों को शेयर करिए ताकि वो भी पढ़ें और उनको पॉइंट टू दी चीज़ें मिल सकें, बहुत ज़्यादा थियरी पढ़ने की ज़रूरत ना पड़े और छोटे छोटे पंद्रह पंद्रह बारह बारह मिनट के टॉपिक्स में सब कुछ कंप्लीट करने का हमारा ये मोटिव है। तो मिलते हैं अपने दूसरे वीडियो में। Thank you so much video देखने के लिए और नेक्स्ट वीडियो में ज़रूर आइएगा।